दोस्तों, काफ़ी समय के बाद फाइनली मेरे टैब s5e पे Android 10 का अपडेट आ गया है और इसके साथ वन you आई 2.1 का भी अपडेट आ गया है। तो इसे अपडेट करते हैं। इस अपडेट का साइज़ है दो हज़ार चार एम बी। तो इसे अपडेट करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या फीचर नए ऐड होने वाले हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दें ताकि मैं जो भी video अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं one U I two upgrade with Android 10 और जो सिक्योरिटी पैच अपडेट है वो फर्स्ट जून का मिल रहा है। तो इसे मैंने डाउनलोड कर लिया है, अब इसे इंस्टॉल करते हैं। अपडेट करने के बाद जो पहला चेंज मुझे लगा वो है इसके एनिमेशन का। जैसे आप कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो राउंड होके ओपन होता है और पहले एनिमेशन ऐसा नहीं था, दूसरी तरह था। तो नया एनिमेशन आ गया है इसमें, ये पहला चेंज है। दूसरे चेंज की बात करें तो टॉगल बार को आप जहाँ से स्क्रॉल करेंगे वो वहीं से निकलेगा, चाहे बीच से करें या लेफ़्ट से या राइट से। पहले क्या होता था कि आप कहीं से भी करेंगे वो पूरी स्क्रीन पर आता था, बट अभी मिनिमल हो गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तीसरे फीचर की बात करें तो इसमें आपको एक म्यूज़िक शेयर का ऑप्शन मिल जाता है टॉगल बार में, जिससे आप एक साथ दो डिवाइस से सॉन्ग शेयर कर सकते हैं किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस पे। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, आपको अलग-अलग पेयर नहीं करना पड़ेगा स्पीकर से, एक साथ काम हो जाएगा। चौथे फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको फोकस मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो जिसे आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि किस टाइम आपको वर्क करना है और किस टाइम टैबलेट को यूज़ करना है। तो जो लोग दिन भर लगे रहते हैं टैब पे या मोबाइल पे, उसमें काफ़ी हेल्प करता है। पाँचवें फीचर की बात करें तो आपको call and text on other device का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब आप अपने फ़ोन से कॉल करके टैबलेट के थ्रू बात कर सकते हैं। ये फीचर पहले भी था बट सेटिंग में काफ़ी अंदर था और इसे ढूंढने में काफ़ी दिक्कत होती थी, तो अब डायरेक्ट टॉगल बार में दे दिया तो काफ़ी सही है। अब चलते हैं सेटिंग में इसके छठे नए फीचर की तरफ। तो डिस्प्ले में जाते हैं तो यहाँ पर डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो जिससे आपकी काफ़ी सारी बैटरी बचेगी, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले तो डार्क मोड काफ़ी यूज़फुल है इसके लिए। उसके साथ ही यहाँ पर ब्लू लाइट फिल्टर का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो नाइट में इसे ऑन करके यूज़ करेंगे तो आपकी आंख पर काफ़ी कम असर पड़ेगा, तो ये भी काफ़ी सही लगा मुझे। और इसे आप अपने शेड्यूल के हिसाब से सेट भी कर सकते हैं। video पसंद आ रही हो तो भाई लोग लाइक कर दें और सब्सक्राइब भी कर लें। अब चलते हैं नेविगेशन बार में सातवें नए फीचर की तरफ। तो यहाँ पर आपको फुल जेस्चर आपको मिल जाता है, जैसा कि Android 10 के डिवाइस में आपको फ़ोन में मिलता है, उसी तरह इसमें टैबलेट में भी आपको फुल जेस्चर का सपोर्ट मिलता है। तो ये फीचर मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया, क्योंकि जेस्चर यूज़ करने में काफ़ी आसानी रहती है। और इसमें बैक के लिए लेफ़्ट या राइट से स्वाइप करेंगे तो बैक चला जाएगा, तो यूज़ करने में काफ़ी ईजी है और एप्पल के आईपैड की तरह फुल जेस्चर का इसमें भी सपोर्ट मिल गया है। तो अगर अब आपको एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन में स्विच करना है तो काफ़ी ईजी हो गया है, आप जेस्चर्स की मदद से आसानी से स्विच कर सकते हैं।
अब चलते हैं कैमरे में इसके आठवें नए फीचर की तरफ। तो कैमरे में आप मोर में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक प्रो मोड का ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप आईएसओ और वाइट बैलेंस वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं और कुछ हद तक अच्छी इमेज क्लिक कर सकते हैं। उसके साथ ही कैमरे में और भी नए फीचर दिए हैं, जैसे कि सीन ऑप्टिमाइज़र का भी ऑप्शन यहाँ पर आ गया है, तो जिससे सीन के अकॉर्डिंग ये काफ़ी अच्छी फ़ोटो क्लिक कर सकता है। उसके अलावा यहाँ पर मोर में जाएंगे तो आपको राइट साइड में एक ऑप्शन मिलेगा डेको पिक का, तो यहाँ पर आप काफ़ी सारे मास्क फ्रेम्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे दिए गए हैं, आप अपने हिसाब से इसे यूज़ कर सकते हैं। नौवें फीचर की बात करें तो वो है इसका कीबोर्ड। इसके कीबोर्ड में काफ़ी बड़े अपडेट्स आए हैं, जैसे कि इसमें सैमसंग पास का भी ऑप्शन मिल जाता है, इसके साथ ट्रांसलेट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप इंग्लिश में टाइप करेंगे तो वो हिंदी में कन्वर्ट होके टाइप होगा, तो ये काफ़ी अच्छा फीचर मुझे लगता है। तो अब सबसे लास्ट और दसवें फीचर की बात करें तो इसमें जो डिवाइस केयर है उसमें आप जाएंगे तो इसका जो लेआउट है वो पूरी तरह से चेंज हो गया है और पहले के मुकाबले काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लगता है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये थे कुछ खास फीचर्स जो Android 10 update करने के बाद आए हैं इसमें। अब बात करें सैमसंग डेस्क की तो इसमें वही सारे आपको फीचर मिल जाते हैं जो जो नए फीचर आए हैं, बट इसमें कोई भी नया एनिमेशन नहीं आया है, जो पुराना एनिमेशन था वही एनिमेशन है।
जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इसमें अपडेट के साथ काफ़ी सारे फीचर ऐड हो गए हैं और पर्सनली मुझे ये जेस्चर काफ़ी पसंद है, तो इसे यूज़ करने में काफ़ी आसानी होती है। उसके साथ डार्क मोड और भी बहुत सारे फीचर्स में ऐड हुए हैं, बट फीचर के साथ इसमें एक बहुत ही बड़ा बग्स भी देखने को मिला। जैसे कि फ्रंट कैमरे से मैं कोई भी फोटो क्लिक करता हूँ तो एकदम अजीब सा कलर आता है। एक फ़ोटो क्लिक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ग्रीन लाइन आती है, उसके बाद कलर अजीबो गरीब कलर आते हैं और मैंने काफ़ी सारे फ़ोटो क्लिक किए हैं, सब में वही प्रॉब्लम थी। तो अगर आपको फ्रंट कैमरे से फ़ोटो क्लिक करना रहता है तो अभी थोड़ा वेट कर लीजिए, हो सकता है ओ टी अपडेट के जरिए सैमसंग इसे फिक्स कर दे। अदरवाइज़ अगर आपको काम नहीं रहता है कोई भी फ्रंट कैमरे का, जैसे कि मुझे पर्सनली ज़्यादा काम नहीं है, तो इसे अपडेट कर लीजिए, इसमें काफ़ी सारे फीचर ऐड हो जाएंगे। तो बस इस video me इतना ही। अगर video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें। आप लोग video देखते हैं, लाइक भी करते हैं, बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you for watching.